Hello everyone, this is Preeti. स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल let's compete में। डिस्कस करेंगे आज cdp का इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि केंद्रीय विद्यालय में आपकी यूनिट दी है, हुई है, पहली यूनिट, उसका इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं। principle of development इंपॉर्टेंट है, इससे पहले दो वीडियोस में ऑलरेडी डाल चुकी हूँ, आप जाकर के देख सकते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं कि जो development होता है, विकास होता है, उसके क्या-क्या प्रिंसिपल हैं। पहला प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी। मतलब प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी का मतलब होता है बेसिकली कि विकास जो है वो कंटिन्यूअस होता है, लगातार होता है, विकास कभी भी रुकता नहीं है। आपने देखा होगा जब एक बच्चा पैदा होता है वो कितना छोटा होता है, उसके बाद वो बड़ा होने लगता है, बैठना सीखता है, बैठने के बाद वो चलना सीखता है, उसके बाद वो दौड़ना सीखता है, भागना सीखता है, ये सब चीज़ें, ठीक है। उसकी हाइट बढ़ती है उसकी एज के अनुसार। तो आपने देखा कि विकास कभी रुकता नहीं है, हमेशा होता जाता है। तो इसको बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी, जीवन पर्यंत विकास चलता रहता है। सेकंड है हमारा principle of individual differences. Principle of individual differences से मतलब है कि हर व्यक्ति में जो विकास होता है वो अलग-अलग, अ, अ, दर से होता है बेसिकली, और पैटर्न हमेशा सेम होता है विकास का, लेकिन विकास अलग-अलग दर से होता है, अलग-अलग तरीके से होता है। जैसे कि अब आप देखो, अगर हम बात करते हैं, अ, जो विकास के डोमेन्स हैं हमारे, वो चार हैं बेसिकली। हम जो हमेशा डिस्कस कर, अ, करते हैं वो चीज़ें हैं कि फिजिकल development होता है, इमोशनल development होता है बच्चे के अंदर, सोशल development होता है एंड कॉग्निटिव development होता है। तो क्या सभी बच्चों में ये सारे development एक जैसे होंगे? बिल्कुल नहीं होंगे। अगर किसी बच्चे की जो है, अ, कॉग्निटिव, अ, डोमेन जो है उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, तो हर बच्चे का जो है कॉग्निटिव विकास अलग होता है, हर बच्चे का शारीरिक विकास अलग होता है, हर बच्चे का सोशली, अ, जो वो किस तरीके से इंटरेक्ट करता है वो अलग है, इमोशनल development अलग है। तो इसी तरीके से बेसिकली हर इंडिविजुअल अलग तरीके से डेवलप करता है। ग्रो, अ, मतलब ग्रोथ अलग है लेकिन पैटर्न सेम होता है। तो प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस यही है बस, ठीक है। नेक्स्ट हमारा rate of growth and development is not uniform. अब देखो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो रेट होती है, दर जो होती है विकास की, वो यूनिफॉर्म नहीं होती है, एक जैसी नहीं होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। एक जैसी दर का मतलब है कि सपोज करो अगर मैं आज इस साल में दो सेंटीमीटर मेरी हाइट बढ़ती है, तो क्या ऐसा होगा कि अगले साल भी मेरी हाइट दो सेंटीमीटर बढ़ेगी, उसके अगले साल भी मेरी हाइट दो सेंटीमीटर बढ़ेगी? सपोज करो कि मैंने एक साल में दो किलो वजन पुट ऑन किया है, तो मैं क्या ऐसा होगा कि हर साल मैं दो दो ही दो दो की जो है एक यूनिफॉर्म गति से जो है अपने, अ, वेट को गेन करती रही हूँ, रहूँगी? ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो जो rate of growth and development होती है वो डिफरेंट होती है, ठीक है। आज आप दो सेंटीमीटर बढ़े हैं, हो सकता है आपका, अ, अगले साल आपको चार सेंटीमीटर की आपकी लंबाई बढ़ जाए, उसके अगले साल आपकी लंबाई रुक भी जाए, ऐसा भी होता है ना। तो ये चीज़ें कि rate of growth and development कभी भी जो है एक जैसा नहीं होता है, वो हमेशा डिफरेंट होता है। अगर एक जैसा होगा ना, ठीक है, तो हमेशा जो इसका जो अगर आप लाइन खींचेंगे ना, अगर आप इसका ग्राफ बनाएंगे तो कुछ इस तरीके से ग्राफ बन जाएगा, स्ट्रेट लाइन आ जाएगी, ठीक है। लेकिन हम जो विकास होता है कभी भी स्ट्रेट लाइन में नहीं होता, वो हमेशा क्या होता है, स्पाइरल होता है, ठीक है।
तो आई होप ये समझ आया होगा आपको, rate of growth and development हमेशा कभी भी यूनिफॉर्म नहीं होती है, विकास की दर जो है अलग अलग होती है, ठीक है। हर फेज़ में आप अलग अलग दर से विकसित होंगे। ऐसा नहीं होता कि अगर मैं बात करूं कि भाषा विकास की, तो हमेशा कहा जाता है कि जो बच्चा इन्फेंसी से लेकर के अर्ली चाइल्डहुड में सबसे ज़्यादा जो है भाषा का विकास होता है, तो ऐसा नहीं है कि हर साल उतना ही विकास भाषा का होगा, नहीं, एक पॉइंट के बाद जो है भाषा का विकास जो है कम कम होता चला जाएगा। आपकी लंबाई है, जिस गति से आज आपकी लंबाई बढ़ रही है उस गति से क्या आपकी अठारह उन्नीस साल के बाद भी लंबाई बढ़ेगी? नहीं बढ़ेगी। तो आपने देखा कि रेट हमेशा अलग हो गया ग्रोथ का और development का। नेक्स्ट है यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न। देखो यूनिफॉर्मिटी ऑफ पैटर्न मतलब पैटर्न एक जैसा रहता है विकास का, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ग्रोथ जो होती है, development जो होता है, उसकी जो रेट है वो नॉट यूनिफॉर्म होती है, जबकि पैटर्न यूनिफॉर्म। पैटर्न का मतलब होता है, देखो पैटर्न का मतलब बेसिकली सपोज करो कि जैसे एक बच्चा पैदा होता है, सपोज एक एग्जांपल से मैं आपको बताती हूँ, तो पहले वो बैठना सीखेगा, ठीक है, उसके बाद वो उठना सीखेगा, उठ के चलना सीखेगा, चलने के बाद वो कूदना सीखेगा, कूदने के बाद क्या करेगा, वो दौड़ना सीखेगा। ऐसे होता है, ऐसे ही तो होता है। पहले बच्चा है वो अपना लिक्विड डाइट लेता है, उसके बाद वो जो है बड़ा होगा तो वो सॉलिड डाइट पे आ जाता है। होता है कि नहीं होता? बिल्कुल होता है। तो इसी तरीके, तो मतलब आपने देखा कि पैटर्न तो सेम है, एक ही तरीके से तो इंसान विकसित हो रहा है। ऐसा तो नहीं है कि कोई बच्चा जो है बैठना बाद में सीखेगा, चलना पहले सीख लेगा या दौड़ना पहले सीख लेगा, ऐसा तो नहीं होता। या फिर जो बच्चा ऐसा है कि भाई एक बच्चा है उसको आप दूसरे तीसरे महीने में दाल चावल खिला सकते हैं, और एक बच्चा है जो छः महीने तक सिर्फ दूध ही पीता है। नहीं, सारे बच्चे छः महीने तक दूध ही पीते हैं। तो आपने देखा कि जो पैटर्न है, तरीका जो है विकास का, वो ऐसे ही होता है, सेम होता है। जैसे पहले बच्चों में जो है जो है अगर दूध के दांत निकलते हैं, पूरी जो इंसान है उनमें दूध के दांत पहले निकलते हैं, उसके बाद वो जो है टूटने के बाद परमानेंट टीथ होते हैं। ऐसा तो नहीं होता कि कोई सारे एक बच्चा जो है परमानेंट टीथ लेके ही पैदा है, उसके वो पैदा हो गया, उसके दांत कभी टूटे ही नहीं, नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो विकास का जो आपका पैटर्न होता है वो सेम होता है। नेक्स्ट है हमारा development is general to specific. जो development होता है वो जनरल टू स्पेसिफिक होता है, मतलब बच्चा पहले जनरल चीज़ें करना सीखता है, उसके बाद वो पर्टिकुलर हो जाता है, विशेष होता है। जैसे कि सपोज करो कि एक छोटा बच्चा है, उसके लिए उसके सामने खिलौना पड़ा पड़ा है, तो वो उसको पकड़ने के लिए अपनी पूरी बॉडी का इस्तेमाल करता है या अपने पूरे हाथों का इस्तेमाल करेगा। लेकिन जैसे जैसे उसकी एज बढ़ेगी उसके बाद वो एक हाथ ही हाथ ही से वो चीज़ें आप कर लेगा, मतलब स्पेसिफिक हो जाएगा, ठीक है। आ, मतलब पहले बच्चा जो है खिलौना पकड़ता है, पूरा हाथ उसमें यूज़ करेगा, जैसे जैसे उसकी एज बढ़ेगी तो वो पेन पकड़ना भी शुरू करेगा, पेंसिल पकड़ना भी शुरू करेगा, उसमें सिर्फ दो ही फिंगर्स की ज़रूरत पड़ती है, तो वो जनरल से स्पेसिफिक की तरफ आप जाते हो। सिक्स हमारा प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन। देखो भाई, इंटीग्रेशन और प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशन में एक डिफरेंस है। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन का मतलब होता है कि आपको जो है इंटीग्रेट करके काम करना है, मतलब आपका जो फिजिकल और सोशल और इकोनॉमिकल और आपका जो कॉग्निटिव development है वो सब आपस में इंटीग्रेट होकर के काम करते हैं। मतलब इंटीग्रेट का मतलब होता है एक ही यूनिट की तरह से काम करते हैं, एक ही यूनिट बन के। सपोज आप एक मोटरसाइकिल चला रहे हो, तो मोटरसाइकिल चलाने में अगर आप देखोगे तो आपकी जो है आँखें जो है वो भी एक साथ चलेगी, मतलब आपका दिमाग और आपके जो हाथ हैं, सपोज आप वो फिजिकल development है उसके थ्रू आप गाड़ी चला रहे हो ना अपनी मोटर स्किल्स के थ्रू, ठीक है, तो आपने देखा कि हमारा दिमाग और हमारे जो हाथ हैं उनके बीच में कोऑर्डिनेशन है, ठीक है, वो दोनों एक ही यूनिट बन के काम कर रहे हैं, तभी आप मोटरसाइकिल चला पा रहे हो, ठीक है। इसी तरीके से बेसिकली आप बैडमिंटन खेल रहे हो, बैडमिंटन खेलने में आपके पूरी बॉडी का यूज़ हो रहा है, आपके फिजिकल development आपने आप, आपने देखा फिजिकली पूरी बॉडी का यूज़ करते हैं, आंखों का भी तो यूज़ कर रहे हो, दिमाग का भी तो यूज़ कर रहे हो, चेस खेलने में आप दिमाग का भी यूज़ कर रहे हो, हाथ का भी यूज़ कर रहे हो, एक ही यूनिट बन के काम कर रहे हैं तब आपका काम चल रहा है। प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशन का मतलब होता है कि ये सारी चीज़ें जो है एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होती हैं। सारी चीज़ें क्या चीज़ें, चार डोमेन होती हैं बेसिकली विकास के जो हम पढ़ते हैं। पी सी एस से याद रखेंगे आप, P C S E, P C S परीक्षा सभी इससे जो है अवगत हैं, सभी को पता है, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल और इमोशनल development, ठीक है, चार तरह के development है। इनमें क्या होता है बेसिकली इंटर रिलेशन होता है, ठीक है। इंटर रिलेशन का मतलब होता है कि एक दूसरे से कनेक्टेड है। कनेक्टेड कैसे है, एक एग्जाम्पल है, सपोज करो कि आज मैं, मेरी तबीयत ख़राब है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो ये फिजिकल, मेरा फिजिक्स से रिलेटेड चीज़ हो गई, तो फिर मेरा मूड भी ठीक नहीं है, ठीक है। सोशल, आज मेरा दिमाग भी काम अच्छे से नहीं कर रहा है, ये कॉग्निटिव हो गया, ठीक है। आज मेरे को रोने का मन कर रहा है, मेरे को अच्छा फील नहीं हो रहा, तो मेरा इमोशनल development भी सही नहीं है। तो आपने देखा कि सारी चीज़ें जो है आपस में इंटर रिलेटेड होती हैं, सारे जो डोमेन्स होते हैं विकास के वो आपस में इंटर रिलेटेड होते हैं। Development is predictable, yes development is predictable कुछ हद तक, not all all the time. Development is predictable का मतलब है development को आप प्रिडिक्ट कर सकते हो। प्रिडिक्ट का मतलब हो सकते हो, कर, कर, करने का मतलब है कि बता सकते हो, आप बता सकते हो कि अपने बच्चे की ग्रोथ देखकर कि भाई जिस हिसाब से ग्रोथ कर रहा है उस हिसाब से चलना जल्दी सीखेगा, ठीक है। या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि भाई मेरा बच्चा है अभी ये जो है थर्ड क्लास में जो है ये आ, क्या कहते हैं प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन कर रहा है, तो फाइव फिफ्थ क्लास तक अगर इसका आईक्यू अच्छा है, आपने कैच कर लिया, तो ये ये सब कर सकता है। तो इस कुछ हद तक आप जो है प्रेडिक्ट कर सकते हो, या फिर ये आप प्रेडिक्ट कर सकते हो भाई इनके मम्मी पापा जो है बच्चे के हाइट उनकी बहुत अच्छी है तो बच्चा भी जो है लंबी हाइट का होगा, ठीक है। लेकिन ये हमेशा हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, आप ये इतना भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि भाई हम जाके बोल दें कि ये बच्चा भाई ऐसा है तो भाई ये अच्छी बुद्धि का तो भाई ये तो आई ए एस ही बनेगा, इतना नहीं होता। लेकिन कुछ हद तक कुछ चीज़ें, कुछ ट्रेड्स आप प्रिडिक्ट कर सकते हो। तो yes development is predictable but to an extent. Development is spiral not linear. मैंने अभी भी आपको बताया था कि जो development होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो कैसा होता है भाई, development हमेशा क्या होता है, स्पाइरल होता है। कैसा, इस तरीके से development होता है, स्पाइरल, ठीक है। स्पाइरल का मतलब आगे पीछे, बैक एंड फोर्थ भी इसको बोलते हैं, ठीक है। development कभी ज़्यादा होगा कम, ज़्यादा होगा कम, इस तरीके से आगे पीछे आगे पीछे development चलता रहता है। कोई एक लीनियर दर नहीं है, मतलब एक फिक्स दर नहीं है। जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया था आपको कि डेट सेम नहीं होती, तो लीनियर होने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, तो स्पाइरल होता है। Development is the product of heredity and environment. जो development होता है वो प्रोडक्ट होता है आपका हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का।
मोस्ट इंपॉर्टेंट है development जो है वो हेरिडिटी एनवायरनमेंट का प्रोडक्ट होता है, मतलब development के ऊपर हेरिडिटी और एनवायरनमेंट दोनों इक्वली प्रभाव डालते हैं। एच और ई का प्रोडक्ट है, एच और ई का सम नहीं है, एच और ई का माइनस नहीं है, ये पूछा भी जाता है, प्रोडक्ट होता है, प्लस और माइनस जैसा है इसमें कुछ भी चीज़ नहीं है। चलिए नेक्स्ट हमारा आता है जी, जो development हमारा होता है proceed from top to bottom, most important है, सिफेलोकॉडल प्रिंसिपल इसको बोलते हैं, तो ये बहुत बार पूछा भी जाता है, ctet में भी पूछा गया सिफेलोकॉडल क्या है, प्रॉक्सिमोडिस्टल क्या होता है। देखो development जो प्रोसीड करता है वो टॉप टू बॉटम प्रोसीड करता है, मतलब बच्चा जो है पहले अपने सर को संभालेगा, उसके बाद वो अपने पैरों पे उसकी ग्रिप आएगी। ऐसा तो नहीं होता कि बच्चे की गर्दन आपने देखा जब पैदा होता है कैसे हिलती डुलती रहती है, उसकी स्ट्रेंथ नहीं आती गर्दन में, पहले स्ट्रेंथ आती है उसके बाद वो बैठना शुरू करता है, बैठने के बाद वो चलना शुरू करता है। तो सर से लेकर पैर तक होता है बेसिकली, टॉप टू बॉटम इसको बोलते हैं, ठीक है, या टॉप टू टॉप भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो development हमेशा जो है टॉप से बॉटम ही प्रोसीड करता है, सिफेलोकॉडल इसको बोला जाता है। सेकंड है हमारा, सॉरी ट्वेल्व है हमारा development proceed from centre to outward of the body. ये सेंटर है, ये बी नहीं, बी नहीं होगा तो इसको उठा लेना। Centre to the outward of the body ये प्रोसीड करता है, मतलब प्रॉक्सिमोडिस्टल है development, मतलब पहले सेंटर का भाग विकसित होगा उसके बाद आपके साइड्स विकसित होंगी, ठीक है। Central to the outward of the body या पेरीफेरी भी बोलते हैं। पहले सेंटर, सेंटर का मतलब पहले देखो कंधे के ऊपर बच्चे की पकड़ आएगी, उसके बाद हाथों के ऊपर बच्चे की पकड़ आएगी और उसके बाद जा कर के वो उंगलियों के ऊपर उसकी पकड़ आएगी। तो आपने देखा सेंटर से पेरीफेरी की तरफ जा रहे हो, मतलब या सेंटर से आउटवर्ड ऑफ द बॉडी आप जा रहे हैं, ठीक है, आपने देखा, ठीक है। तो जो विकास होता है वो प्रॉक्सिमोडिस्टल होता है। तो कैसे विकास होता है, सिफेलोकॉडल आप याद रखोगे, प्रॉक्सिमोडिस्टल। अगर आपने ये जो प्रिंसिपल है उनको डेप्थ में, डेप्थ क्या, बस यही डेप्थ है, और इसी पे आप किसी भी कितना भी घुमा के क्वेश्चन दे, आई होप ये आप कोई भी क्वेश्चन आपको करने में दिक्कत नहीं होगी। बाकी जब ये यूनिट कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद हम कोशिश करूँगी कि मैं पूरी एक वीडियो ला सकूँ क्वेश्चन आंसर की, ताकि हम जो है जितने भी हमारे क्वेश्चंस हैं वो हम जो है कर पाएँ। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।